लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपाइब करें अपाइब करें लेट्स भुष बड़ाइब करें लेट्स करें। हुआ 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 है हुआ हुआ है कि अंग्रसों के जमाने में राजगर एक बहुत बड़ी जागिर हुआ करती है आज में वहां पुराने जागिर्दारों की हवेली उजार पड़ी है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हम चाहते हैं यह उस हुआ हुआ है किस तरह की चेंज़े चाहते हैं मिस्टर सुनीद आप हमारी कंपनी के आर्किटेक्ट है क्या चेंज़ेस करना ज़रूरी है यह तो आप ही जाए करेंगे इसके लिए सबसे पहले मुझे वह हवेली देखनी पड़ेगी सर्वेकरने के बाद ही मैं आपको बता सकूंगा कि क्या चेंज़ेस की जरूरत है और उन पर कितना खर्च आएगा गुड हम चाहते हैं कि काम जल्दी से जल्दी पूरा हो इसलिए हमने आपके आश्राम की सेट बुक करा दिया राजगर में असिस्टेन जीर प्रखाश आपको रिसीव कर लेगा कब लटेगा बेटा मां हफता भर लग सकता लेकिन परसो लड़की वाले तुझे देखने आ रहे हैं उनको मेरी फोटो देखा दा ना फोटो अरे कैसे सरफीरा लड़का है ये जाना कैंसल नहीं कर सकता बिलकुल नहीं मैं चाहती हूँ जल्द ही इस घर में पहु आ जाए बाल बच्चों का शोर गुंजे इस मुल्क में बाल बच्चे तो सभी पैदा करते है मां मैं नाम पैदा करना चाहता हूं काम करके अरे सुनते हो अब आप ही इससे समझाए हम लड़की वालों को क्या वो दिखाएंगे बेटे तुम अपना जाना कुछ रोस टाल नहीं सकते नाए पिता जी कंपनी का बहुत जरूरी काल है लेकिन जा का रहे हो राजगर राजगर ये तो बहुत ही अच्छी बात है लड़ अच्छी बात है अब मेरी गाड़ी का वक्त हो रहा है मैं चलता हूं और कि दूर है ये राजगर हवेली बस कुछ 15 किलोमेटर है दिंडलने तक पहुंच जाएंगे लगता है जबर्दस तूफान आने वाला है तूफान और इस सीजन में नामंकिन है भाई मैं इस इलाके में बहुत दूनों से रह रहा हूं मौसम बहुत अच्छा है अब आज़ो का अब बड़ी वीडान हवेले हैं रोशनी तक नहीं है रजवाड़े उजडगे कोई देख बड़ करने वाले में सिर्थ एक घूरा चौकिदा रहता है कि दर्वाजा किस ने खोला है मैंने दर्वाजा खोलने की कल अंदर है तो बाबा यो आकिटेक्ट साहब है जिनके आने की खबर मैंने आपको दिज़वाई थी अच्छा अंदर आईए आईए शुक्रिया कि अच्छ अच्छ कि यह तनी हारानी से जहानों तरफ क्या देख रहे हो कि अच्छ जी यह एक तस्वीर टंगी हुई थी लेकिन पिछले साल भूचाल आने के बाद गिर पड़ी लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि यह एक तस्वीर थी पता नहीं ऐसा लगा कि यह एक तस्वीर होनी चाहिए मुझे ता ऐसा लगता है तुम्हें आर्किटक्ट के बदले जासूस इस चर्की को हाथ मत लगाना फानूस गिर पड़ेगा फानूस हाँ अब बाबा यहां का इंतिजाम हो सकता है सर्दी बहुत लग रही है जी मैं अभी इंतिजाम किये देता हूं आप ज़रा पैचिए क्या देख अज़र एक क्रामफोन कुछ अचीब से मैंसे हो रहा है प्रकाश ऐसा लगता जैसे मैं पहले भी यहां कभी आ चुका हूँ भाई सुनील जब तुम आज तक राजगर नहीं आये तो इस हवीली में कैसे आ सकते हूँ नाचने क्यों मुझे यहां की हार चीज जैसे चानी पहचानी से लग रही है और आके टेट साहब यह सब सफर की ठकावट कंदर पीजा है तुम ऐसा करो तुम यहां थोड़ी देर आराम से बैठो और रिलाक्स को कम कम रिलाक्स कि आख कि आख कि आख कि आख कि आख कान कि क्या हुआ कि तुमने भी कोची की सुनी नहीं, नहीं तो? सुनील, आख कि रिलाक्स, आराम करो कि यह पता हुआ हैं… क्या है यह अरे यह तो किसी द्याहती लड़की के पाउं का कड़ा है हाँ क्या नाम था उसका नाम अब उस्रोज भी ऐसी तुफानी राथ थी किस रोज तेको प्रगाश को तेका तुम्हें वह गई लेकिन सुनी तरवाज़ा तु बंद है सुनील जब सब यहां हो न तुम्हें कुछ हो गया है चलो मैं तुम्हें कमरा देखाता तुम्हें कम मतल言 यहाज़ा तुम्हें कमरा युम्हें कमरानी थेखाता तुम्हें ले topics हो उत रहा nhất कि ये देख रहे हो तुम हां ये खून के दबें जो मैंने लगाए थे क्या तक तस्वीर तो बहुत परानी होगी कि ये मैं नहीं जानता लेकिन ये दबें मैंने लगाए थे मैंने लगाए थे थाकूर बल्बीर सिंग यह यहां के आखरी जविदार राजा थे यह उनी की तस्वीर है लेकिन सुनील को यह तुम्हें कैसे माल हुआ यहीं मुझे नहीं पता लेकिन यह ठाकूर बल्बीर सिंग है और वह खुन के धब्बे अपने हाथों से उस पर लगाए है भब्यूज मुझे लोगाए है गन्दा! वाज वाजआ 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 हुहाँ करार Ωरुटी हादा सुरुटी हादा आजाने कब की बात है यह शायद मेरे पिछले जनम की जब मैं इस पहाड़ी आलागे में आज आज शेवरात्रिय कोई सवारी नहीं मिलेगी अच्छा यह बताएए यह फॉर्स ऑफिस कितना दूर है चार कोस चार कोस इस तरफ इस तरफ किस तरफ इस तरफ इस तरफ शुक्रिया कर दो कि क्या हुआ कोच्वान गाड़ी क्यों रोक दी में साथ कोई रास्ता रोक कर खड़ा है बड़ा ही धीट है धीट नहीं मेरा नाम विने है विने आप शयद राजगर जारी है मुझे भी वहीं जाना है साथ में लेट चलिए बड़ी महरवानी होगी कुमर जी की बगगी में सवार होना चाहते हो तुम्हारी शामत तो नहीं आई जी नहीं अकेला ही आया हूँ सिर्फ एक सीट चाहिए एक दिलचस्प आदमी हो बैट जा यह कुमर जी कौन है जिने खाल उधिरने का शौक है कुमर बलबीर से आप उनकी क्या लगती है कुछ भी नहीं फिर आप इस बगई में कैसे मुद्दत से उनकी हवेली में भी हूँ फिर भी आप कुछ भी नहीं लगती बड़े भोले हो तुम शयद राजगर पहली बार आ में में मैं रेंज ओपिसर हूँ अच्छा जा इन जंगलात में तरह तरह के जानवर हैं उन्हें भड़का नमत मैं शेर चीतों से नहीं रहता है शेर चीतों से भी ज्यादा खतरनाक हैं यह दो पैर वाले दरिंदे यानि आदमी मैं उन दरिंदों को भी काबू कर सकता अधर गाड़ी रोको यह गाड़ी क्यों आप उत्र हैं यह जी नहीं आप उत्रेंगे आपका फॉरेस्ट उफिस उधर है और मेरा रास्ता इधर ओ बहुत-बहुत शुक्रिया आपका जी बहुत-बहुत शुक्रिया चल्यर भाई अच्छा तो बिर्जु साब यह तो बताओ कि आपको खबर नहीं की गई थी हमारे आने की जी मेरा घोड़ा पंक्चर हो गया था सची बात यह है मैं भूल गया था साब मैं भूल गया था भूल गया था चलो कोई बात नहीं कोई चायवाई का इंतजाम हो सकता है बिर्चु साब अभी लाया साब ठाकुर को ठोकर लगई माफ करना ठाकुर साब किसकी तस्वीर यहाँ की मर्जी के खिलाफ साब यहां का पत्ता भी नहीं अल सकता ही अउन्हाने लेकिन यह तो सरकारी देफटर है उतारो से उतर यह किसके उतार रहा है मेरे अ कि यह दफतर कुमण जी की जागीर नहीं है साव आते कुवर्ट साफ की तस्वेर हटाने लगे अफुन दुसरे अफसर तो उनको सलाम करने हाजिर हो जाते हैं मैं यहां सलाम करने नहीं काम करने आया हूँ काम नहीं रेंजर साहब एक छोटी सी बात कहूं आपसे हमारे सरकार के ताबेदार बनके रही है इसी में आपकी भलाई है बैर मोल लोगे तो पश्टाओगे नसीहत देना छोड़ी और यह पताए क्या कौन है मैं मैं सरकार का खा हास आदमें हां तो खास तोर से याद रखो कि आएंदा इस दफ्तर में आना हो तो सिर्फ इजाज़त लेकर ही आओ अब तुम जा सकते हां से आपकी तस्विर उतार फेंगी आता ही हावा में उड़ने लगा कोई बात नहीं अभी नया है ना कुछी दिनों में अपना काम समझ जाएगा तब तक जंगल के कटाई रोग दो देम सेंग काम जारी रखो हां उस रेंजर से घवराने की कोई जरूरत नहीं है जो ज्यादा उंचा उड़ने की कोशिश करता है उससे हम जमीन पर ले आते हैं आप देखा निशाना हमारा सदा ला जवाब है कुमर जी वरना मैं क्यों शिकार बनती आपकी तो वो नया रेंजर मिला था तुम्हें रस्ते में कैसा है वो यह उन पुराने रेंजरों जैसा नहीं है जिन्हें आप आसानी से बस में कर लेते थे यह कुछ और ही तेवर रखता है तेवर कभी तुम भी तो रखती थी कर लिया ना बस में मेरी बात और है मैं तो एक नादान हिद में थी फज गई लेकिन राजा जी इस बार आपकी टक्र में एक मर्द पच्चा है लगता है कुछ कर दिखाएगा एक मामूली रेंजर क्या कर दिखाएगा उसकी आउकात ही क्या है अरे उसके जैसे तो 36 छोक्रे खरीज सकते हैं हम देखा साब एक दर्फ तोर गिरा दिया यह सब ठाकुर गया अदमी है जी हां साब आईए बंद करो या कटाई बंद करो वह कटाई प्रजा पर हुकम चलाने वाले तुम कौन हो सरकारी अफसर हूँ और यह तमाम जंगल भी सरकार के हैं यह तुमारे कुमर जी की जागीर नहीं है समझे रेंजर बाबू यह फूफा करने से पहले दफ्तर जाके नक्षे देखो नक्षे पिछले अफसर ने रिश्वत खाकर यहां के नक्षों में हेरा फेरी की है इसलिए मैं हेड ऑफिस से असली नक्षे अपने साथ लेकर आया हूं आ हाप नक्षे पहले सब ही लाता है जो बाद में रधी में टिकते हैं रधी में है कामजारी रखो अभ्यों कुलाणी उठाल अबरदार जो किसी ने कुलाणी जो पेर कार देगा उसे जेल जाना पड़ेगा जो ये सर तुम दफ्तर जाओ जी मैं आगे मुयाना करके आपता जी साब सुना नहीं मैंने नहीं कहा है साब ने कहा है suppression जाल उजाल जाल जाल सुना जाल सुना आजारी, आजारी, आजारी आजारी, आजारी, आजारी अरे ब्रजु जिसरकार जंगल में जर्णे की किनारे गाना कौन कोन गया करता तो पहर में कोहल और रात में उल्लू साब मैं इंसान की बात कर रहा उल्लू मैंने लड़की वो गाते सुना है तो आप मीठी आवास थी मीठी आवाज लड़की खुबशूरद भी होगी हो सकता है मैं ठीक तरह उसे देख नहीं पाया क्यों उसने लैंप बुझा दिया था क्या लैंप कैसे यह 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 रॉसनी वाला लैंप सहाब कुछ लड़कियां जरा सरमीदी होती है ऐसे बकत में उन्हें रॉसनी नहीं चाहिए होती है क्या बखवास कर रहा है घबराईये मत सहाब बिर्जू बड़े बड़े राज अजम कर जाता है पिछले रेंजर सहाब इसी क्वाटर में चंपा गौलन को लाया करते थे मगर यह बात मैंने आज तक किसी को नहीं बताई और नमरते दम तक बताऊंगा तो तुम समझते हो कि पिछली रात यहां कोई लड़की आए थी अरे साहब मेरी तरह आप भी जवान है और जवानी में ऐसे गुद्टों खिला ही करते हैं तो मैं बेहुदा बाते तो नहीं कर रहा हूं यह ओड़नी कुछ कह रही है कि यह ओड़नी तो किसी जरने पार वाली लड़की की है कि तेज हवा के जो किसी जोसके गले से उड़ी सीधा मुझतगा पहुंचे मगर इस ओड़नी के पीछे उड़ते उड़ते आप जरने के उस पार मत चले जाईएगा वरना खटिया पर आपकी वापसी होगी क्यूंक तरफ के लाकों पर उनके मुख्या कराश था मगर कमर सहाब ने अंग्रेजों को मसका लगा लगा कर जरने के इस तरफ की जमीन अपने कफ़े में कर ली बस फिर क्या था वो लोग भाले और कुलाड़े लेकर टक्कर पर आ गए इस तरफ बंदू के थी इधर से ठाकर ने ठ अब पर मत जाईए गहां बूले से तुन नहीं जान बूच के जा रहा है जाए अरे सरकार मत जाईए सरकार मत जाईए सरकार गये सरकार कि अब कि अब आजारे, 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 आजारे कितनी सावन बीकर बीते गई बहारे हचारे हचा हचार हर भाबन में संद पिया पे सक्की आखेले पाः हर भाबन में संद पिया पे सक्की आखेले पाः हम बिरहा में चले अके में कैसे हमरे भाः ऐसी रंग रंगेली रुत में तब तत मन पुमारे चनम चनम के यासी अक्निया तेरे बाट निहारे इतनी सावत भी कर दीती कई बारे आजारे आजारे संदो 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 संस्की आजा संदो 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 दूर को यलिया दुह दूह दूले और हन को तड़ आए हो तब लट ले दौरा में सजना गुआए अब लाए हो कब कब धबा आए हाई तो फिर भी तब लहारे कितनी सागर बीकर बीती कई बहारे चन चन के क्या से अखिया तेरे बात निहारे है कितनी सागर बीकर बीती कई बहारे हाजा रे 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 रे हाजा रे हाजा रे हाजा रे हाजा रे हाजा रे हाजा रे हा झाल चोरी कर रही थी पर यह ओरनी मेरी है बाबुजी मांग लेती चुराने क्यों लगी मांगते डर लगता था क्यों मेरे सर पर सीम तो नहीं नहीं ओरनी दे दो न बाबुजी क्या नाम है तुबारा चंद्रमुखी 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 थक साफो चंद्रमुखी जानवर किसको कहा गोड़े को नहीं सवार को आज तक हमारे सामने किसी ने जुबान खोलने की कुस्ताखी नहींगी तुम्हारी ये जुरुत थेरिये सरकार थेरिये ये अंग्रेज बहाद्दूर का आदमी है नया रेंजर नया रेंजर बड़ी तारीफे सुन चुका हूं आपकी मैंने भी बहुत कुछ सुनाया आपके बारे में उदर कहां से आ रहे हैं आप कहीं जरने पार तो नहीं गए थ है जी हां गया तो था मत जाया कीजिए वहां बड़े खतरनाक लोग रहते हैं उस तरफ खतरनाक लोग तो इस तरफ भी हैं हम से दोस्ती करके हर खत्रे से बचे रहेंगे आप कभी हमारी हवेली पर भी हाजरी दीजिए वक्त मिला तो जरूर आउंगा शुक्रिया मरी मैं मैं वैं तुम्हें छुट्ती तुमें देदेंगे न मेरे साहब मेरे मेरे जेव में हैं यहां तो नहीं है आप टुझे दिखाई तो आफ चुट तुम टेंड़ को सब्सक्राइब कि अज़र है कि अलगा है अगर आप जरा चुटी दो दे तो मैं जूले में चुप मांग रहा हूं और तुम शर्म आती है साब बहुत शर्मीला हूं मैं सौनपुर का मेला बहुत मशूर है दूर दूर से लोग देखने आते हैं मुझे नहीं जाना है साब मैं तो बहुत बाहर जा चुका हूं मगर साहब देखने का मिला होता है बड़ी रौनक बड़ी धुमधाम होती है बड़ी मिठाईयां इतने आती है घुड़के से और बरफ के गोले मलाईया कुल्पियां पिर जू अपनी पकवास बंद करो जाबे क्या कहा हूं मैं मक्खे से कह रहा था या जाबे बहुत मक्खी आए याँ पर इसके मश्याओं साहब वो ओड़नी जर्ने पारवाली की लोटा दिया आपने भाद भाद की ओड़निया चुनरियां लहंगे आते हैं मेले में चूड़ियां खंखनाती है और खास तोर से जर्ने के पारवा अब जाओं मैं मेले में अरे बाब तु जा जा मेरी जान बख्ष तू जा बस जा नहीं आप केचे तो मैं नहीं जाता हूं जाता हूं जाता हूं कि अ कि कि साब गाए बें बत्चे इस सहाब में लेने दिर जुछा में लेने कोई बात नहीं आई चुपकू चाहित प्रावी तरह लेने क्यातू यहांते है कहा? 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 तरह आपी तो अ क्यो करें? यह यह यहाज क्यों रहा आए आए आज क्यों रहा हो आम भुभा श्रू करदीश तो तुमने भांग भी रखी है क्यों पते क्या करेंगे जूले पर बैट करते हैं तुझा ही ढूंड रहा था चंदा रानी बड़ी सुन्दर चूड़ियां देखिए चल तुझे पहनाओ चाह तू ही पहन ले मैं घूंधर कराती हूं मैं चूड़ियां पहनू हासी करती है एक दिन माई तेरा घरवाला बनूगा तुझा मेरा घरवाला तो कोई राज कुमार होगा हां साथ समंदर पार से आएगा मुझे ले ने जमीन में कार दूंगा अगर समंदर पार साया तो इस जनम में तुझ सिवा मेरे किसी और की होई नहीं सकती अच्छा तो जा मेरे लिए वो बाली लाल चूड़ियां लेया सच हां जाना जा आप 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 हा आप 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 हाँ । जालन जवानी तरपा मल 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 की है हल्की चुनरिया कि जितना संभालों गिर जाए चल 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 के इन आखों की दगरिया जालिम जवानी दड़ पाए मल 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 की है हल्की चुनरिया कि जितना संभालों गिर जाए चल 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 के इनु आखो की ददरिया चल चल मन वापा को सुचाही को निकली फिरे बजरिया किसनी नजरियों के दिर चलाए चलनी हो गई मोरी चुनरिया दिखर सकिर नहीं खाग न जाए मोही कर के वो जखनी हाए चल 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 के इन आखो की ददरिया रुक रुक मजू बनकी ही रणया रुक रुक मजू बनकी ही रणया कलया दूरी नगरे में आए एक जलक बस जरस दिखा दिखाए चुनरी में मुखडा चुपाए रुक रुक मजू बनकी ही रणया रुक रुक मजू बनकी ही रणया अपना भी दिल है देम दिवाना तुम्रा अकेला दोश नहीं अपना भी दिल है देम दिवाना तुम्रा अकेला दोश नहीं आया कहां से जाना कहां है इतना भी अब तो होश नहीं तुहरी नगरिया की फुल्जी दगरिया हो तुहरी नगरिया की फुल्जी दगरिया जैसे जो गनिया हो लच फुल जाए रुक, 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 मधुबन की हिरनिया रुक, रुक, मधुबन की हिरनिया रुक, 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 रुक दर्दी चले आकाश को छूने लेके उठे जब तु अंगराई कितना है भोला तु परदी पिया तोरी अकल्ब मैं सर्माई होते हैं जवानी के दिने से जैसी चिड़या के परलग जाए चल चल के इन पापों के गगरिया ये जालिम जवानी तर्वाए ये मल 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 के ये हर्की चुनरिया के जितना संभालों गिर जाए थुक तुक मजूबन की हरन याक निया तोरी नगरी में आए ओं एक जलक बत दर्स दिखा देखाए चुनरिया में मुख़ा चुपाए हुआ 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 है कि बाबुजी क्या हुआ हुआ है बटकी की जटकी लग गई है मसीनरी बराबर चल रही है ठीक हो जाएंगे ना अरे साम तक बिल्कुल ठीक हो जाएंगे नसा उतर जाएगा लेकिन ये सब तू क्यों पूछ रही है समझा मल मल की चुनरिया मल मल की है फल की चुनरिया जोकर लगना जाएंगे अरे छल चल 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 के नेनों की गगरी दिख बटकी भूट तुनरिया जो चेल, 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 जो चेल, नो कुझे मेरी जंदा की तरफ देखने बाला, सिंदाने यह जखना जो चेल, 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 के न आखों की कगरिया बाबुची? बाबुची? बाबुची तुम यहां क्या करे ओ, बाबुची? बाबुची आँखे खोलो ना किसे बात कर रहे पगली? यह विचारा तो बेहोश है, मैं इसे उठा लाया हूँ, नदी में डूब रहा था नदी में? लेकिन इन्हें तो वो क्यों, तु इस परदे से को जानती है क्या? नहीं, नहीं, हाँ भाईया क्या? मेले में आये थे बाबुची, बाची नहीं की मैंने, सिर्फ नाची गए इनके साथ फिर यह मटकी का भंग पीकर लुड़क गए चलो ठीक ही जाकर मेरा वो जड़ी बुटी कर दबा ले आप अच्छा भाईया बाबुची बाबुची कौन है आप? भाईया है मेरे और सारी बिरादरी के मुख्या भी यही तो तुम्हे उठाकर लाए थे नदी से पर बाबुची तुम नदी में कैसे पहुंच गए वो भंग के नशे में क्या कुछ हुआ मुझे कुछ यादी नहीं इतना ज्यादा मत पिया करो बाबुच मैं तो पीता ही नहीं हूँ वो तो नाज गाने में इतना खोगे जिआ था मैं कि के धोके में पी गया पहले धोका होता है फिर आदत पड़ जाती है होश में रहना से को बाबू बरना किसी दिन सश्मुझ दूप जाओगे ठीक ही कहते हैं आप सर भी इतना भारी है मेरा बस आपनों का बहुत बहुत धनिवाद अपने चलता हूँ ठेरो बाबू जी ये जड़ी बूटी पीलो आराम आजाएगा एक ही घूंट में पीलेना बहुत कड़वा है रहते कहा हूँ बाबू जड़ने पार राजगण में क्या राजगण में चले जाओ यहां से जी मैंने कहा चले जाओ यहां से और भूलकर बे इस तरफ कदम नहीं रख था पापुची तो बहुत अच्छे हैं भाईया इन्होंने मंगलों की मां की जान बचाई है तो भूल जाने हमारे जबीने चिन लेहें हमारे बाबा का घतौर कर डाला मैं उन लोगों में से नहीं हूं मैं तो कुछी दिन पहले ही हाँ सरकारी फ्रेस्ट ऑफिसर बनकर आया हूँ सब सबस्क्रेशन के खूट्यशन के चले जाए यहां से और मं कुपिया जी आपकी अवेली प्वास चाए किवादर घृट है मुख्यां जी चार कंधों का परोगरा मत बनाईये हम अपने दोपेरों पर ही चले जाएंगे साम चलो चले चली कसमें चली चल चल चलू है कग अचन्दा प्विसरा के लोगा, हुआ हुआ है अटेश के अट फॉर्ड बचो अट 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 नहीं चलती तुम तुमने मुझे बचा लिया बाबुजी वरना मैं चुडएल बन जाती चुडएल हाँ इत्ती उपर से गिर्ती तो मरती नहीं क्या जवान लड़की बिना सुहागन बने मरे तो उसे चुडएल बनना पड़ता है हाँ अच्छा ये तो बड़ी अजीब बात है तुम्हें तब कुछ भी नहीं मालूं बाबुजी हाँ हमें कुण समझा ये राज की बात है मैं समझाओंगी अच्छा एक बात बताओ तुम्हें डर नहीं लगता डर किस बात का अरे तुम्हारे भाईया ने मुझसे मिलने से मना किया था न फिर भी तुम चलिया आई बस आ कोयल और सुनेरी यह कैसो सकता है सच क्याती हूं बाबुजी वह उस पेड़ पर आती है खुद देख लो जूत नहीं बाबुजी जाओ ना खुद देख लो चलो देखते हैं कहां ये तुम्हारी सुनेरी कोयल कहां है तुम्हारी ये सुनेरी कोयल कि अरे यह तो काली है क्या हरे ओ अरे यह क्या किया तुमने क्या क्या अरे जुर्म का सबूत था इसमें खोलकर तुमने इसका सते नास कर दिया तो बिगड़ते का है को हो बाबुजी अभी लपेट देती हूं लो लपेट थोड़ी तुम क्या देखेरा जारी तई यह धांकनी अ हाँ लोहार के पास होती है ना इतनी बड़ी वाली ऐसी छोटी ननी मुनी धांककनी तो मैने कभी देखी पूरी तुम समा जाओगी इस अन्नी मुनी धांकनी préc set भासर शटासि कभी जील में अपनी पर्चाई देखि तुमने उस खड़ी ज़ाओ खड़ी ज़ाओ थाँकनी की यार में आँख क्यों मारी तुम्हेनी मारी चंद्रमुठी जी इस धौकनी को मारी है अब सिधी रहो ना चंदा भाईया बुलाते हैं भागा रुको रुको यह तो बता दीजा फिर कब मिलोगी पता नहीं जी चाहता है हम रोज मेरा करे अच्छा अब मैं जाती हूं कल मिलूंगी यहीं किस वक्त जब यह कोईल कुकेगी न तब और कोई नहीं कुकी तो कैसे नहीं कुकेगी बाबुजी इस पेड़ पर उसका बसे रहा है तड़के ही खाने की तलाश में निकल जाती है औ सरकार पेड़ करते हो तुस रेंजर के बच्चे ने फोटो ले ली है वह सबूत लेके जरूर पोलिस तक पहुंच जाएगा अगर आपका हुक्म हो तो मैं कल रात उसे खतब कर दूँ पागल हो गयो क्या वह हमारा दोस्त है कि दोस्त की जान नहीं लेते आपको हमारे साथ थाने चलना होगा क्यों आपके खिलाफ रिपोर्ट है बाबुजी मैं आ गई बाबुजी बाबुजी यह लो मैं भागी भागी चली आई और तुम पहुंचे भी नहीं अब तक कोईल की आवाज भी सुना नहीं दिक्या तुम्हें अब शायद आवाज उस पार पहुंची नहीं होगी अरे कूप ना आज कुछ खाया नहीं है क्या और जोर से निगोडी और जोर से क्या मैं पूछ सकता हूं मुझे यहां क्यों बुला गया है आप सरकार को तो जानते हैं ना तो ठाकुर साहब आपकी सरकार है मेरा तो ख्य रेक्टर चाहे किसी भी सरकार का आदमी हो कानून की रक्षा करना तो इसका फर्ज है थाकुर्चाम ने रिपोर्ट लिखवाई है क्या आपने इनके आदम्यों को इनहीं की जमीन पर पेड़ कारने जरू का वो जमीन सरकार की है पेड़ सरकारी जंगलात के हैं यह तो मैं दर्ज करवाने वाला था जूटी रिपोर्ट हम दर्ज नहीं करते जूटी रिपोर्ट तो आप लिख चुके हैं अब आपको मेरी सची रिपोर्ट भी लिखनी होगी मत भूलिए कि मैं भी आपकी तरह सरकारी अफसर हो इंस्पेक्टर अपनी अफसरी जंगल में जाकर दि मिलता रहे बस सुरू मिलेगा सरकार आप शिकार पर जा रहे थे ना जी आप जाईए इन से मैंने पढ़ता हूँ शुक्रिया कोईल भी चुप हो गई अब मैं भी तुम से बात नहीं करूंगी जाओ फिर अकेले बैठकर पेड़ों से बाते करना हाँ साहब यहां आपकी दाल नहीं कलेगी क्या मतलब कौन तुम जी फुम्मन आपके बिर्जु का लंगोटिया यार सरा इतर आए यहां के सब आफिसर ठाकर साहब की जे में है जे में सिर्फ एस्पी साहब के आगे ठाकर की नहीं चलती वो कुछ दिनों में या तश्रीफ लाने आप उनसे मिले वह आपकी बाद जरूर सुनेंगे अजरो करें अब करो क्यों गये सरकार लगता है जड़ीयों के पीछे को कोई शिकार छेपा हुआ है कौन छेपा जारी में बाहर निकलो बरना गोली मान दूंगा चोरों की तरह छेपी क्यों थी लड़की कौन हो तुम जवाब दो कौन हो तुम चंद्र मुख्य वाक्या ही चांद सा मुख्डा है यह चांद आज तक हमारी नजरों से बचा कैसे रहा भीम्सिंग अपने इलाखे का चांद नहीं है सरकार चरने पार वाला है वहां के मुख्या की बहन है यह तुम जाओ अब हम अकेले ही शिकार करेंगे जी सरकार महीरों का चंदर बुखी यह रुख्या अच्छा हां के लुख्या तक होच्छा तक हां के अच्छा हां बख्या हां कर अवरों के रुख्या हां कि वे एल में तक हांने तक होँई। विर दो प्रड़न ढुरत प्रड़न वरो देज़ कि उर भाप प्रड़न वर कि झाए बड़ी लस्त होके आ रही है चंचल जवानी अगर तुससे संभाली नहीं जाती तो मैं हूँ ना तेरी चाहत विरादरी वाला उस शहरी कमीने में क्या रखा है है तो मैं मुझे थपड़ मारा अपने होने वाले मार्ट को थपड़ मारा अज में तेरी सारी एकर निकाल दुआए पाभू के साथ एश करती है बचलन अब पर निकलाए तेरी आप चलन हईएएएऌ! हईएएएएएएएएए! मेंतर ओपत। ियाइ!!! ए यख ए खो ए इए का ए ए ए आबड़ ज bezpie मुप ए ए ए ए ए ए किजू ए एassandra हाँ तेरी पाभू अगली बार देख लूँगा तुम कहां थे बाबुजी कहां थे तुम जानते नहीं मैंने तुमारी कितनी रा देखी कहां थे तुम रो मत चल्दा फिर कभी ऐसा नहीं होगा मुझे बहुत डर लगता है बाबुजी कोई मुझे तुमसे चीन न ले माँ उसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा चंदा मुझे कसम है तुमारी बाबुजी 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 सरकार यह मुर्जा चूमन करवा दिया उस मुख्या की बेहन को जब से देखा है भीम सिंग यह मुझरे वाली अदाएं फीकी सी लगने लगी है जंदर मुख्य को लाओ हमारे पहलू में मासूम अदाओं का खजाना है उसके पास उस खजाने पे नया रेंजर नाग जैसा कुंडली मारे बैठा है सरकार कुचल डालो उस नाग को यह कारिगरी है तुमारी और तब आलो हाँ मुझे फॉला चाहिए फॉला तलवार और भाले बन वारे हो मुख्या जी आं धुमा कभी न कभी तो राजकरवालों से हिसाब चुपता करना ही है हाँ बहुत बढ़ने लगा है हिसाब पहले हमारी समीने चीनी पड़े मुख्या का कतल किया और अब अब तो इस सथ लोगने वाली है क्या बगता है तू तुम्हारी चंद रूमधी को आज गड़के उस बाबु ने पास लिया है तू ने अगर मेरी भॉली बारी बेहन पर इल्साम धराना मैं तरी सुबान के लोगा गार्धन काट देना मगर पहले चान बीन तो कर लो रोज तो बहर को जर्मे किनारे मिलते हैं तूनो चल्दी क कहां जा रही है जरने किनारे भाईया क्यों वो कोईल बोलने लगी है बड़ी प्यारी लगती है मैं जाओ भाईया चल अंदर चल चिपचाप खर में बैठ बहुत ठील दे चुका हूं मैं तुझे थोड़ी तिर में तो लोट आउंगे मैंने कहा ने अंदर चल कहां जा रही है चला अंदर मैं बाहर थोड़ी जा रही थी कोई पता भी हिला है तो ये समझा है के तो है शायद यो तेरी राह में आँखों तो बिचा रखा है जुर्ब दुनिया के सही मूसे मदर उफर न किया यू तेरे प्यार को सीरे में छुपां रखा है खेच लाया है तेरा फ्यार चले आए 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 है कुर घँत को लाया है प्यार चु्चशना 1 मैं को समयर आए है वाया है त प्यार प्यार चले एünde व्यार है त इससे Tool क्यमिकotherap्ब आए है जिन्दगी अब तेरी चाहत के सिवा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं तेरी सौजा या मुहाबत के सिवा कुछ भी नहीं आज तर्नी यही वार चली आए है खेच लाया है तिरा प्यार चली आए है तड़े दुनिया में इवार चली आए है तुम्र जितनी है बादी तेरी चली आए है तेरी चाहत में कटे उम्र जितनी है बादी तेरी चाहत में कटे तेरे चेहरे से नजर प्यार की एक पल ना हटे हम तेरी दुनिया में ऐ यार चली आए है खेच लाया है तेरा प्यां चली आए है तड़े दुनिया में इवार चली आए है तेरी आए है रोकली हमको जो ऐसा कोई तुमान नही रोकली हमको जो ऐसा कोई तुमान नही प्यार की दुनिया में दाना कोई आपा नहीं हम न माने के कभी हर चली आए है खेच लाया है तेरा प्यां चली आए है तोड़े के दुनिया के दिवार चली आए है थेच लाया है तेरा प्यां थेच लाया है तेरा प्यां यहां क्या कर रहे है वो रेंजर किसी का इंतजार है क्या यह बताईए आप दुश्मन के लागे में क्या कर रहे हैं किसी की तलाश है क्या शिकार की तलाश में आया था लेकिन शायद अब नहीं मिलेगा भारी तूफान उठने वाला है मैं तो कहता हूँ कि तुम भी लोट जाओ ना तो मुझे तूफान का डर है और ना ही तूफान उठाने वालों का फिर ना कहना के खबरदार नहीं किया रेंजर साथ और मुप एकार प stesso क्की तूफान ओक भारी तूफान प्राइकिन जारिक उल्प प्रड़ प्रोफान हुआ हाओ तुम आ गए बाबुजी मैं जानती थी तुम जरूर आओगे बाबुजी तुम यहां कैसे तुम नहीं आई और मैं तुम्हें देखे बेना रहनी सका भाईया को तो पता नहीं चला बाबुजी तुम एक्तम भीक गए हो बाबुजी आओ आके पास बढ़ा हो यहां बढ़ा यहां बढ़ा हो यह लो फिर कभी ऐसा मत करना चंदा मैं मजबूर थी बाबुजी तुम नहीं आई तो ना जाने कैसी कैसी बाते मन में आने लगी करें मेरी चंदा को कुछ हो ना गया हो पिजलियां कड़कनी लगें बारिश ने चारों तरफ से घेर लिया और फिर मेरे अंदर एक दुखान सा उठने लगा मेरी चंदा ठीक तुने ना उसे कुछ हो तो नहीं गया फिर मेरे से रुका नहीं गया तुम्हें देखे बिना मुझे चैन कैसे मिलता चंदा और यह क्या तुम रो रही है तुमने मेरे ले इतने दुख उठाए बाबुजी और मैं मुझेली यहां चैन से पढ़ी नहीं बगवान करे हमेशा ऐसा ही हो जितने तुफान जितनी बिजलिया हो वो मेरे हिस्से में आ जाए और सारे सुख सारी खुशिया तुमारी जोली में भड़ जाए तुम हमेशा चैन की नीज सोती रहो जंदा नहीं बाबुजी तुम्हें छुकर कहती हूँ अब तुमसे मिले बिना मैं कभी नहीं सोंगी मुझे अपने दुख सुख का साथ ही बना लो बाबुजी मैं तुम मर कर भी तुम्हारे पास रहना चाती हूँ सच बाबुजी मर चाओंगी लेकिन तुम्हारे साथ ही रहोंगी हसंगी तो साथ हसंगी रहोंगी तो साथ रहोंगी तंगा कमीने पत्माश आधी रात तो हमारी इज़त पर हाट डालने आया है मैं तुझे लाट रमंगी म जान लिले मुख्या मगर मेरी महबबत तो ऐसा नीच और ज्छूटा इल्जाम मत लगा तुम्हेरी मारू, जो! मैंने कहा थाना, आएंदा इहां आया तो तेरी लास बजाएगी जरी बहुत महबच का धौंग रहा जाता है जरी बुच्छार! मेरी महबच पर कीचर मत उचारा तुम भया तरफासे खोलो, हिया! तुम इने तुम रहा जाता है! भया! जब जबको हाएगी जए जबको हाएगी ज़ दुम इने तुम एमस्ट फोलो कि एक सबस्छारा जाता है तुम आपको हाएगी पलो जज मारी खवाएगी मुच्छारा प्रवार दो नूजा जो नूजा है हमें झाल चन्दा अ चंदा प्ग लेड़ बहिया बहिया चलोगे आव मेरे साथ जा पूछ अपने बाबुसे तुस्से ब्याद करेगा जा पूछ बाबुजी मुझसे ब्याद करोगे हाँ चंदा अगर तुम्हारे भाईया इजाज़त दें तो चंदा बाबुजी के घाव पर बूटी कुटकर लगा देना हूं अच्छा बैया अच्छा बाबुजी अच्छा अच्छा आप अच्छा पर अच्छा ब्यादरी के सामने यह खबर मुझ तक पहुंचा ने के लिए तू क्यों चला आया अपने मुख्या से रधधारी क्यों कर रहा है चंदरमुख्य का भाणे के लिए माने दोचार कतलभी कर सकता हूं सरकार यह चंदरमुख्य पर लट्टू है सरकार हाँ हाँ और उसने बताया कि मुखिया चंदर मुखिय का ब्या उस रेंजर से कर रहा है हाँ या उस रेंजर से हाँ हुजूर इसलिए आपकी शरण में आया हुजूर आप तु बहुत ताकतवार है माई बाप ठीक ठीक उधर की खबर इधर पहुंचाते रहो हाँ इनाम में चंद्रमुखी मिल जाएगी और यह नाम जल्दी दिला देना माई बाप वारना अगली एकादशी को चंद्रमुखी का ब्या उस शेहरी बाबू से कर दिया जाएगा अरे एकादशी तक बाबू राजगड में जिन्दा रहेगा तब ना जा चंदाब घर जा कब तक मेरे साथ सा चलती रहेगी अच्छा भीया लेकिन तुम जल्दी लोटा ना शेहर जा रहा हूं दो चार रोज तो लगेंगे और फिर दहेश के लिए सामान जो इखटा करना है तुझे कोई खास्ची चाहिए तो बोल नहीं मुझे कुछ नहीं बस तुम जल्दी लोटा ना तुम्हारे बिना मैं बिलकुल अकेली पढ़ जाओगी अब तु अकेली कहा है बाबु है न तरी देखवाल करने को अकेल है तो मैं पढ़ जाओंगा जब मैं तरह ब्या करके तुझे विदा कर दूँगा नई भाया मुझे नहीं ब्या करना म मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी इतने बड़ी हो गई बच्पन आभी तक नहीं गया जा घर जा मैं चलता हूँ कि अज़ीब जगह है एक्तम सन्नाटा है के इत alleviate यहाँ छफए है आ है ना है यहां कि कई बार यहाँ आंकर घंटों बैठे रहती हूं मैं अकेली उस वक्त मैं अकेली नहीं होती अकेली नहीं होती रेटे तो फिर कौन होता तुमारे सत्सक्त यह हैं यह सब हमारे पुर्खों की समाधियां हैं और वो मेरे माः और बाबा की जब मैं यहां आती हूँ तो ऐसा लगता है कि ये सब मेरे पास है मुझसे बाते कर रहे हैं आब बापू जी उनका आशरवाद ले आननना जो मर चुके हैं वो आशरवाद कैसे देंगे देंगे बापू जी इस दुनिया में कोई नहीं मरता जिन से सच्चा प्यार हो वो हमेशा साथ रहते हैं चलो आओ आओ पापजी आओ मैं बहुत आओ कि अगर आओ कि अगर कि अगर कि कि कोई है कि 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 अरे तुम तो बिल्कुल भीग गई हो कि एक आपको तुम ही पहना नहीं नहीं में ठीक हो अरे कहीं ठंड लग जाएगी तो बीमार पर जाओगी वहाँ जड़ा और पहने लोगे कि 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 झाओ कि कि वnow कि कि मस्तानी है खून नहीं जाना रात बड़ी तूपानी है पर खारत भी आज अजब मस्तानी है दोनों तरफ वही दिल की लगी है तू भी करे क्या मैं भी करूं क्या तू भी क्या ल॥ आ पर आङकर बाइधिता थाई है तू भी करे क्या मैं भी करो क्या क्या तू भी करे क्या मैं भी मैं पर रूक या है अंतर प्रस हला तब हस्तानी है बाहर पानी है खुम नहीं जो आरो बरी तूफारी है पर खारत भी आज अजब मस्तानी है बाहर जो तूफा वही अब सीने के अंदर लगता है बाहर जो तूफा वही अब सीने के अंदर लगता है तन सीनी पट रही आज एक चुनरी क्या पहूं कैसा जद लगता है जद लगता है जनम जनम की प्यास तो आज बुझानी है खुन नहीं जना राद बड़ी तूफानी है खुन नहीं जना राद बड़ी तूफानी है हुआ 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 रेंजर साब मेरी जाज़त के बगार तुम अंदर कैसे आए आपकी इजाज़त की अब जरूरत नहीं है मुझे रेंजर बाबू ऊपर वालों ने भेजा है मुझे हां क्या मतलब देखता हूं इस बार आफ हविली पर हाजरी दें कैसे नहीं आते आपके बड़े आफसर साब आये हैं उन्हेंने आपको फॉरन बुलाया है एक्सलिन शैंपेइन कुणा साथ एक्सलिन शैंपेइन ये तो लाजवाब भाई इस इस वेरी रेर ब्राइंड इंडीड येस आपदार कि एफो साब कि सवारी जब लॉटे ऐसी छे बोतले इनके साथ भिजवा देना जी सरकार सरकार रेंजर बाबू रेंजर साहब बहु इस आपको सलाम किया है मैंने ठाकुर साब मेरे बड़े ओपिसर ये है बिने ये क्या माजर रहा है हमने सुना है कि तुमने ठाकुर साब के खिलाफ रिपोर्ट किया है अपनी ड्यूटी किया से सरकारी जंगलों से पेड़ कटवाए गये हैं आम बट वाट से प्रूफ सब किम सिंग के जरिये एक मोटी रखम आफर की थी नोने हम तुमको विश्वत लेकर ऐसा करने को कह चाहा है मैंने तो ऐसा नहीं कहा सर आप ही बहतर जानते हैं तुमको वह रिपोर्ट वापस लेना ही होगा ये हमारा ओडर हाई ठीक है सर आप अपने ओडर लिख कर दे दीज ताकि सबूत रहे के खलत काम मैंने नहीं किया आपने करवाया है ये दूस्टा की तुमको लिखा हुआ ओडर चाहिए ठीक है हम चुमारे ट्रांसफर को ओडर अभी लिख देता है तुम आज राजगार छोड़ दो और कल बंदे पोर पहुंच सही नाया डूटी जोइन कर और कुछ सर यू में गो तुस्ता ना ना मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी भाईया भी शहर गय है और अब तुम भी जाने लगे नहीं सिर्फ दो या तीन दिन की दुबात है मेरी चंद्रमुखी जी नहीं एक दिन के लिए भी नहीं जाने क्यों मुझे डर लग रहा है पाभुजी तुम चले गए तुम्हें एक्तम अकेली हो जाओंगी और अकर मेरी बदली हो गई तो भी तुम अकेली हो जाओगी देखो जंदा मेरा अपसर राजगर से मुझे कहीं और बेच रहा है मुझे शहर जाना है बड़े साफ से अमें तो अमाने तो तो अनोकनी छोड़ दूगा हमेशा हमेशा के लिए अपनी जंदा के पास आ जाओंगा अच्छा तो चलो मेरे साथ कहां कुल देवता के पास उनका आशिरवाद लेकर जाना मैं मैं उनसे प्राथना करूंगी तो तुम्हारे बड़े साफ जरूर माने जाओंगी तुम्हारी बात जड़ा मैं पूजय की ठाली लेकर आती हूं आप चलाओगी यहीं है बाबु जी आओ ना कर दो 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 जोब जोब बुझगी तो क्या हुआ यह बहुत बड़ा अप्शगुन होता है जिसकी जोब बुझ जाती है वो मर जाता है कि असी मनोज बाते ने करते चल्द नहीं यह सच है बाबु जी मैं मरना नहीं चाहती है में मिलने से पहले मैं मौट नहीं डरती थी लेकिन आ कि मैं चीना चाहती हूं तो म्हारे लिए जीना चाहती हो इतनी बड़ी सजा मत दो खुल देवता अभी तुम्हें सुहागन भी नहीं बनी अभी तुम्हें सुहागन बन गई अग्वान सक्षी है बाबुजी जल्दी लोटना मैं तुम्हारा इंतजार करूगी बाबुजी बाबुजी अग्वान सरकार मुख्या दो दिन के लिए गाहों से बाहर गया हुआ है और अज वह बाबुजी चला गया है भीम सिंग तब तो मैदान साफ है हाँ सरकार चंद्र मुख्य को इसके दुलहन बना दे सहने जल्दी बना दो सरकार जल्दी बना दो चंद्रमुख्य को उठा कर हमारे इलाके में लाना होगा सरकार मगर उसके लिए अपकी मदद चाहिए सरकार हम सब कुछ करेंगे तुझे दूला बनाने के लिए बस तू भीम सिंग को चंद्र मुखी तक पहुंचा दे ए चुनरिया एक बार फिर उड़ जाना उन तक खींच लाओने शहर से उनके बिनाब दिल नहीं लगता है री है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है भाव तो चला गया आज तुझे कौन बचाएगा मेरी बात मान ले मेरे साथ जहने के पाठ चाल मैं तुझे अपनी दुलन मना ऊगा मैं मुझे छोड़ दे जित करेगी तो नहीं छोड़ेगा पहले सुहाग राथ मनाऊगा है तेज़ा तो तुझे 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 क्षाण की फरिए , जित के तुझे तुझे पाए हुआ हुआ है हुआ है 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 कि बहुत भाग रहें नेरी दुलनिया बहुत भाग रहे थे अब करेंगें भाग तुझा दुजा दूमा कि दुलन बना है कर दोस्त जादी करवाने हैं मेरी अजय को अरे हाँ भई हाँ धुला तो यहीं रहे गया हाँ दुरे राजा तुम्हें भी पहुंचा देते हैं ठिकाने तक इस किलाज को उठा के नदे में फैंक दो हुआ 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 है एक बार जिसकी तमन्ना कर लें उसे हासल करके ही रहते हैं करें वहाँ! वहाँ! ommma! वह हाँ! चुर भीए! Haaah! कि अच्छा हट जा मेरे रास्ते ज़िए जिंदकी आप बर्बाद कर चुके हो अब एक और जिंदकी बर्बाद नहीं करने दूंगी हटी है कि नहीं कि बर्श कर अज़िए, झारुछ क बर्बाद कर आज़ुई नहीं हमिए खेली हralग बर्धेज घज है जंदा ओ चंदा देख कितना सारा दहर के सामान लाए हूं मैं तेरे लिए जंदा कहां चली गए है जंदा राम राम मुख्या कैसे हो जंदा तुमार साथ नहीं है क्या बात है अभी अभी मैं शहर से लोटा तो घर पर नहीं है चुले पर खाना भी जला पड़ा है इन दिनों वह तुमसे नहीं मिली नहीं मुख्या मैं तो खुद दो दिनों के लिए बाहर गया वा था तो फिर वह गई कहां जरूर उस पर कोई आपति चूट पड़ी है चलो बाभू उससे ढूंडते हैं चलो चंदा चंदा अ चलो चलो चंदा चलो चलो ओर के चलोगी है जर बालोगी है बस्चडराओ अवारी है जन्दा में, जन्दा को गोजजदी जाना झाय Making a का चाया जन्दा यहाई जन्दा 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 आपाした जनल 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 मुके जनल आप जनल कासाँ अरे तो एि के आवा सो नी मुके तो नीसो नी नहीं, भाब हम युने लिटून लेकिन यह चंदा मुख्या यह चंदा प्रका रही हूं तुम आओ मेरे साथ आओ आओ कोजाई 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 सुना आपने कहां बाबू आपको उसकी आवास सुना ही नहीं देती नहीं बाबू यह सिर्फ तुम्हार वहम है बाबू कोई आवास में वहम कि नहीं कि अरे साब साब मैं आपको कहां कहां ढूंड रहा था कलू तांगां कि अंगे वाले ने मुझे बताया कि आप कहली वापिस लोटाए आप कवाटर भी नहीं आया साब कहीं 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 कि साब मैंने दो दिन हुए देखा था वो भीम सिंग जरने के इस पार एक लड़की को कंबल में लिपटे वे लाया था और हवेली की तरफ ले गया हुआ है अरे साब अरे साब आप मैं जाइए मां हमेली में मैं जाइए मां खत्रा है अरे मुख्या जी आ कि दो चंद्रमुखी कहा है कौन चंद्रमुखी मुख्या की बहन चंद्रमुखी अ कर दो को यह कोई चंद्रमुखी नहीं है तुम्हारी जुरत कैसे हुई यहां आने की निगर जाओ यहां सीधी तरह पता दे चंद्रमुखी का है ठाकुर नुरनों में तेरा खून की जाओंगा तरह धद्रमुखी तरह और कमी तंद्रमुखी का है अ अ मार डालो इस स्रेजर का बच्चे को और लाश उठाकर नदी में फेग दो क्या आप तर बच्द़ को आ गोर किस्ध । कि तूओ मैं तुझे दिन्दाने चावरा थाकुर बर्लो पराना हिसाब चुगाना है मुझे मुझे जिन्दाने लिएी जडना हिसाब सेप कर वे राकुर कि वे घुझे जिए जिर सेे राम जाकटर साफ बाबोजी की जान बचा लें जल्दे अरे क्या है जञते हैं जखमी है इनकी जान पर बनी है जडी करो जली झालिए लेचरों अब फिकर की कोई बात ने तुम्हारे बाबुजी अरे बही कहा खो गए तुम कैसी तबियत है अब चंदा ये दवा पी लीजे तुम कहां चले गई ती चंदा मैं तुम्हें ढूंटे ढूंटे पागल होगा जारा था देखें आपकी तब्या ठीक नहीं है ये दवा पी लीजे और यहां लेट चाहिए कैसी बाते करें तुम और ये ये लिवास तुम्हेती बदल कैसे कही चंदा मैं चंदा नहीं हूँ तेखो मजाग मत करो मेरे पास आओ अब ये बाबुजी के पास आओ मैं चंदा नहीं हूँ दॉक्त आओ अपने विस्तर वापस चलिए चंदा की बताओ तुम लोग अचाजी ये इस ऑस्पिरल की नर्स संदे बखवास मत करो ये मेरे चंदा है चंदा हाँ अरे पागल होगा ये तुम लोग सब क्या मैं अपनी चंदा को नहीं पैचानू मां अधियर के वजह से कई बार वरीज उल्टी सीदी बात किया करते हैं ऐसे बरीजों का खास से ये ये अलता बता है ये सक्राइब करता है ये सक्राइब करता है ये सक्राइबальной हाँ पानी जिए ये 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 इग तुम अच्छों आजा, आजा आजा आजारी WOOD आजारी आजारी आजा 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 तुम कहां हो चंदा कि मैं तुम्हारी आवाज सुनता हूं कि तुम्हें मैं सूस करता हूं कि तुम्हें सामने क्यों नहीं आती कि क्या तुम्हें अब मुझसे प्यार नहीं चंदा पन पन भट की पागल मनवा तेरे प्यार को तरसे पन पन भट की बादल मनवा तेरे प्यार को तरसे ठक्याँ फूड के रोएं जैसे बादल तूट के बर से एक पल चैन पड़ी राहं को बल पल तुझे कुपारी जनम जनम के पासी अखिया तुरे बाद निहारे कितने सावर भी करे बीते करे बहारे आजारे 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 कि चंदा कि यह कौन किर पड़ा है अरे जरा देखो तो पर यह तो बेहोश मानूम होता है इसे उठाएकर जीब में ले आओ यह अच्छा है उठाओ सुनुम जी इस बेट का पेशन कहा गया पता करता हूं ठीक है पिल्कुल नहीं शक्राइब क्या बाद रिजिस्टर यह देखिए डॉक्तर कल हम बेकार है उस बेचारे को पागल समझ बैठे किसी को भी घलत फहमी हो सकती है बिल्कुल तुबारी सूरत तो इससे पहले तो कभी नहीं मिलेगा नहीं लेकिन जरूर उसकी जिंदगी में मेरी ही शकल की कोई लड़की होगी पर वो कया कहां क्या बताऊं सुपरींटेंडेंडेंडन साहब है अपनी चंदा को तुनता पिरता हूं ना जाने ठाक उन्हें उसे कहा गयब कर दिया है जब से के तमाम अफसरों को थाकुर्बलबीर सिंगे खरीद रखा है मैंने तो कोई बास सुनता ही नहीं है सर मैंने सुना आप इंसाफ का साथ देते हैं अब तो सिर्फ आपकी कासर आई सर डॉंट बरी मैं खुद इस मामले में तह्कीकात करूंगा ठीक विर्जू अपने साहब को वाटर में ले जाओ और इनकी देख भाल करो इन्हें आराम की सख जरूरत है साहब जाब जी थाइक यो अरिमच अपिसाएब सिस्टर ये साह सुनो देखो वो कल रात को जो पेशेट यहां से गाव हो गया था वो राजगार फोरस्ट आफिस पहे तुब ऐसा करो वाज चली जाओ और उसकी कर्डिशन के बारे भी रिपोर्ट देती रहो ओके राइट सब्सक्राइब कमाल है थाने से निकले थे सुबा और आप शाम को वापस आ रहे हो ग्रू क्या चक्क्र है थो मन तू घंचक्र है मुझे तंग मत कर मुझे चक्कर आ रहा है फिर तो जरूर कोई चक्कर है चक्कर यह है कि बाबुजी पागल हो गए है मुख्या के घर में चंदा का इंतिजार करते हैं कहते हैं वो उनसे मिलने आती है उनसे बाते करती है और तू ही बता अरे जो मर गई हो वो लोड़कर आ अब बूद आता होगा अब भूत नहीं होता है मैं सच कहता हूं विर्जु भाया मेरी मां कहती थी पीपल के पेड़ पर भूत होता है तू कभी पीपल के पर चाहता हां कई बर चड़ा हूं तो तेरी मां सही कहती थी तुझको देखा होगा अब नहीं होता है अरे होता है सुनुये मैरे को खुशूर नहीं है सब खुमन की शरारत है मैं तो भूद से बूद रता हूं बूद से मुझे माप कर दो चंदा आशा अरे अरे असलिये भूत नहीं है मैं हॉस्पिटल से आई हूँ तुम्हारे साहब वहापना पर्स पूलाए थे वही नाकनशा वही चेरा वही आगे अब समझा बाबुजी ने आपको देखा होगा और वो आपको चंदा समझ बैठे होगे हाँ अच्छा यह तो बताओ यह चंदा कौन है क्या हुआ उसे यह एक लंबी कहानी है आप बैठिए मैं आपको सुनाता हूँ आईए यह उस विचारी की दुख भरी कहानी हम सबको तो विश्वास है कि चंदा इस दुनिया में नहीं है लेकिन बाबुजी नहीं मानते उसकी तलाश में इधर उदर भटकते रहते हैं इस वक्त कि तुम्हारे बाबुजी कहां होंगे आगे बाबुजी कहां डूल रहे थे आपको काल जन्दा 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 कम मेरी जन्दा नहीं हो मैं आशा हूं हॉस्पितल में आप मुझसे मिल चिके हैं नाचाने क्यों हर सूरत में मुझे अपनी चन्दा नजर आती है लेकिन नहीं तुम चन्दा नहीं हो मेरी चन्दा ये है मेरा दिल मेरी आत्मा जानती है इसे नाचाने कहां चली गए ये मुझसे रूट कर चन्दा का दुख अब मुझे अपना सा लगने लगा है अरे ये क्या आप आप रोने लगी मेरी चन्दा के लिए आप आखने में आखने कि अब आप आप सुदा तुमने वह मुझे बुला रही है कौन मेरी चन्दा मुझे बुला रही है कौन कौन चन्दक, का उङें कौन पु़र फॉथ कौन चन्दक ... कौन पु़र आपोल उधव उन्दक, कौन ईन्दक! चंदा तुम इस वक्त चंदा का है मैंने अभी उसे देखा आप मुझे की आवाज ही सुनी नहीं तो यह चंदा कौन है चंद्रमुखी मेरी चंद्रमुखी हम दोनों का ब्या होने वाला से लेकिन लेकिन ठाकुर के आद्मिंध से यहीं कहीं लिया जानता हूँ वो यही है इसई हवेली में इसमें तो कि इसे पहचानते हो कि यह कड़ा तो मेरी चंदा का है का है वो वो बोली ना का है वो वो अप इस दुनिया में नहीं है बिने कि यहां थे विने मैंने उसे अपनी आखों से देखा था और यह भी देखा था कि ठाकुर की हवस का शिकार होने से बचने के लिए उसने अपनी जान दे दी चंदा अब इस दुनिया में नहीं है विने ठाकुर ने उसे मार डाला मेरी चंदा को आप साथ देंगी मेरा अब भी तो ठाकुर के जुल्मों का शिकार है बोली आप मेरे साथ चलेंगी कहा पुलिस को बयान देने पेकार होगा यहां की पुलिस ठाकुर के मुठ्धि में है मगर एस्पी साब ऐसे नहीं है आजकर वो यहां आए हूँ है देखे सिर्फ आप ही तो आमिर साथ चलिए प्लीज ठीक है अगया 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 इतनी राद गये मालिक के दुश्मन के साथ कहा भग रही हो मलकीन पुलिस ठाने हट जाओ रास्ते से हटने नहीं हटाने आया हूँ और मालकिन आपसे तो ठाकुर साब निपत लेंगे लेकिन इस से मुझे अपना पुराने हिसाप चुकाना है अगा एप हर दिश्मन के आख जञुण को city इसाड़िब ए्woुड्छ झर झर पेकि भी झराओ जोए झर झर Curt प्रृुड झरू आ हुँआ पॉलिस को सबूत चाहिए चंदा मैं सबूत कहां से ना हूं कहां से ना हूं चंदा लेकिन मैं तेरी मौत का बदला जरूर दूंगा सबूत मिले या ना मिले मैं आप मेरी मदद करेंगी मैं तो आपकी मदद करने ही आया हूं वेने बाबो चंदा अरे चंदा अहां चंदा वो देख चंदा अरे चंदा तू अरे चंदा अरे चंदा काहे डगम तेरी चाहलरी सकी आज है अजब तेरा खाहल री सकी नदे आ गए थी कशीनि दिखा कोई पथ में खड़ा मुस्ताए ऐसी घब राए के पूछो मत हाए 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 मेरा बाला उलच गया बालों में बिन्दिया गिरके जिमत गई गालों में मेरा बाला उलच गया बालों में बिन्दिया गिरके जिमत गई गालों में मेरा बाला रे मेरा बाला हाए मेरा बाला उलच गया बालों में किसे मिलकर आई है कोई हर जाई कंदी है कर चुटनी तेखे चुड़ी सूटनी किसे मिलकर आई है कोई हर जाई कंदी है जल जुटी तेखे चुड़ी तूटी क्या जाने सखी तो क्या जाने दुनिया दिल की काली में गोरी दिल वाली रज भी मेरे गालों में जहर भी है रंगीन गुलाबी प्यालों में पल में जहे तो उत्रे नातालों में ओ मेरा बाला उलच गया बालों में बिंध्या गिर के छे मत गई गालों में गालों में मेरा बाला ओ मेरा बाला है मेरा बाला उलच गया बालों में कि मैं समक ओर गई गई को शोरी ओंतर जंस विस्ती आवी से तंप eh करंग को थे को ररी तंप liquidity आझल में जस्थ कह जा सब्सक्रिण का जबे सब्सक्राइब करें वजेएं हुपना है उससले करिये ओध दुजग अ करहा है विसित कर दोच थे एंद कर दोदर देरी पिछले सालों में धूम बचाती थी नगरिया वालों में शोर भई है फिर्मत वालों में रे मेरा बाला उलच गया वालों में बिंधिया गिर के छेमत गई गालों में गालों में मेरा बाला उलच गया वालों में बिंधिया गिर के छेमत गई गालों में हो मेरा बाला है मेरा बाला रे मेरा बाला उलच गया वालों में आपने अपनी आखों से देख लिया कि चंदा के गाओं वाले भी धोगा खा गए उसके करीबी लोगों तब को शक नहीं हुआ कि वो चंदा नहीं आशादेवी है बस अब एक बार सिर्फ एक बार ठाकूर इन्हें चंद्रमुखी के लिबास में देख ले मुझे यकीन है उस इतनी दर्खासते आपसे हैं प्लीज ओलेट मिस्टर विने मैं आपके साथ हूं थाक्यू सर्थ थाक्यू परी मच्छ चलो जी सर्कार जी सर्कार जी बोच्वान गरी रोको जी जी बोच्वान जी आज वह देखा तुमने क्या वालिक वह लड़की का मालिक वहाथ कोई भी नहीं कि क्या बगवास कर रहे हो तुम्हें तखाय नहीं देरी वह लड़की नहीं मालिक लगता है आपको धोका हुआ है जोगा मैं गाड़ी वापपीस अवेली किदर ले चड़ू जी माने बड़ी तुफानी रहता है सरकार मैंने सब फिर्कियां बंद कर दिया और कोई हुकम नहीं जरूरत होगी तो मैं बुला लोगा जाओ जी कोने पहचाना नहीं मुझे ठाकूर तुम्हें अंदर किसने आने दिया यहां आने के जुरत कैसे की तुम्हें कुछ कुराना हिसाब किताब बराबर करता है कैसा हिसाब किताब डरो मत कि आज मैं यहां तुमसे लड़ने नहीं आया ठाकूर चंद्रमुखी ने बुलाया मुझे चंद्रमुखी उसने 8 बजे मिलने का वादा किया है क्या पक्ते हो कि सच कहता ठाकूर वह मिली थी मुझे अब शायद सपनी में यह रूँ थी इसकी यह आप रूँको नहीं मानते हैं लेकिन मैं मानता हूं रूँको ठाक हो यह बयानक तुफान एक शोर सुन्रहां कि उमें बहुत ताकत होती है क्या बक्वास कर रहे हो निवल जाओ यहां से प्रीतम सेंग दुर्जान बेकार है चिलना आज तुम्हारी मदद के लिए कोई नहीं आएगा कि आज तो फैसला हम तीनों को ही करना परेगा तुम मैं और चंद्रमुखी चंद्रमुखी तुम मुझे डिराने की कोशिच कर रहे हो प्रीतम सेंग दरबान कि अरे कोई है कि कहां मर गए सब के सब कोई नहीं आएगा ठाकुर कि चाहां रूह आने वाली हो वाह दूसरा कोई नहीं आ सकता है क्या हुआ है कि सुनानी आपने क्या है ऐसा रबता जैसे दूपाव पाहल पहले इसी तरफ आरे हो क्सुन थड़ज है हुआ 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 हु कहां कैसा खूर यह देखो तुम्हारी तस्वी पर अपने आप के खूर के धबे अबर आए है यह यह जरूर तुम्हारी हरकत है नहीं ठाकूर नहीं इसमें यकिनन किसी और का हाथ है किसी तीसरे का हाथ तीसरे का हाथ लेकिन यहां मेरे और तुम्हारे सिवा और है कौर कैसी वहाद मुझे तो मुझे तो कोई आवास सुलाई नहीं दे रही है अजीव रात है यह ठाकुर कि इसा रखता है जैसे यहां को या आत्मा भटग रही है जिसकी जिंदगी का सपना दूरा रह गया है और वो यहां आने की कोशिश कर रही है कि देख रहे हैं वो धर धराते साहे उसकी वो लंबी लंबी सिस्क्यों के आवाज खामोश कि अब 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 कि अब अब कुछ में कोई झाल अब और अब युण इप यक कर सक दूने? गुळ het वे एंज गॉग प व करतू झाल झाल जाल विले आगे मत बरू मेरुचाओ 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 मैं कहता हूँ आगे मत बरू आज क्यों डरने लगे याद है वो तुफानी रात जब भीम सिंग मुझे उठाकर इसी हवेली में लाया था उसके बात क्या हुआ बोलो उसके बात क्या हुआ आज चुप क्यों हो आगे मत बढ़ना मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ मैं दर्वाज़ा खोलकर तुम्हारी दर बढ़ा था तुम्हे काबू में करने ना चाहा तुम किसी चाहसे बचकर भाग नखली आज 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 हुँ आज कम आज कि आज आज कि आज कुम्ही हुआ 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 पिष भाल हुआ हुआ और हर तो मेरी लाश को हा यावले की पिच लिए सेनन घबा तया ताकि कोई इस रास को जानना सके एक बार पहले तुम्हें मौत के खाट तुआ रहा था आज उस सबूत को फिर से खतम कर दूँगा ना इठाब दूँगा कोई है रोश्णी रोश्णी यॉर अनर अरेस्ट आफिरासत में है ये सब जूट है साजिश है मैं सब कुछ सुन चुका हूँ अभी अभी आपने खुद अपने जुर्म का इकबाल किया है वाकिय सफाई अदालत में पेश करना सिपाई अरेस्ट कर लो इनको कर जाओ अरे यह तो मर गया इस्पेक्टर सिपाई उदर से तूँ देखो समल कर आए इस तरश मैं आपका बहुत ऐसान मंदू आशा जी आपकी वज़े से मैंने अपनी चंदा के खून का बदला ले लिया लेकिन आपको यह सब बाते कैसे मालूम हुई जोने खुद नहीं जानता था इस मन्हुस जगह पे चंदा की लाश को कहा दबाया गया यह आपको किसे मालूम हुआ जंदा का अंत ठाको के अलावार कोई नहीं जानता था यह आपने कैसे जान लिया आपके चेहरे पर यह चीप मुसको राहट आप जुप क्यों है मेरी बात का जवाब दीजिए विने बाबू माप कीजिए विने बाबू रास्ते में तुफान की कारण मुझे आने में जरा देर हो गई अभी अभी पुलीस वाले किसी उठा कर ले गए मेरे यहां पहुंचने से पहले क्या हो गया आख खामोश क्यों है विने बाबू वह आई थी कौन चन्दा क्या मुझे बुला रही है मुझे बुला रही है विने बाबू आजाता क्या आजारी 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 चन्दा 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 मेरे पिछले जनम कांद थुआ उस जनम में मुझे मेरी जन्दा नहीं मिल सकी लेकिन जानते हो प्रकाश मरते समय मेरी इच्छा थी कि अगले जनम में मुझे जन्दा जरू मिले साहब कोई मदनलाल जी ने गाड़ी भेजी है आपको लेने के लिए सब्सक्राइब कोन है यार माने फसा दिया किसी लड़की को देखना है जार रुकना लो बेटे लो थांकियो अग्योग अग्योग सुना है तुमारी कंपनी यहां फाइस्टार होटल बनाने वाली है जी अंकल कोशित तो है यहां की जो पुरानी हवेली है उसे हम कि आओ बेटी आओ सुनिए यह हमारी बेटी संधिया है कि तुम्हें पसंद है न बेटी चलम चलम से अचलम की यासी अखिया तेरी माथ निहारे कितनी सावड में वेटे बीती गई बहारे खाजारे प्रचली प्रचली, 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 प्रचली झाल झाल